पीला रंग देखकर इसे लड़ू मत समझ देना ये है नीमबू और ये जो तीस नजर आ रहा है ना इस तीस को देखकर कन्फ्यूज मत हो जाना कि ये तीस रुपए का आधा किलो मिलने वाला है बिलकुल भी नहीं इसका रेट चल रहा है तीन सो रुपए पर केजी अरे यार नीमबू नीमबू ना हो गया जैसे कोई मिठाई हो गई क्या नीमबू मिठे होने लग गए है क्या जो इस वज़े से इतने महंगे हो गई है जी नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है नीम्बू भाईया अभी भी बहुत खटे हैं तो ऐसा क्या हो गया कि नीम्बू भाईया इतने महंगे हो गए चलिए जानते हैं हमारे देश में सबसे ज़्यादा नीम्बू आंध्रपरदेश, मारास्ट, गुजरात, मध्यपरदेश इन राज्यों में होता है लेकिन तोकते तुफान की वज़े से इन राज्यों में नीम्बू की फसल खराब हो गई तो पहला कारण तो ये है कि निम्बू की फसल खराब हो गई जिससे निम्बू की सप्लाई कम हो गई इसलिए ये महंगे हो गई दूसरा कारण यह है कि इस बार सरदियों में नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में, फैबरि में इतनी बारिश हुई North India में कि पता नहीं चल रहा था कि आज सरदियां चल रही है कि बरसात का मौसम चल रहा है तो इस बारिश की वज़े से भी नीम्बू की फसल खराब हुई है और तीसरा कारण तो आप खुद जानते ही हैं नहीं जानते? अरे सोच ये, बताईए तो सही अरे तीसरा कारण यही यार की डीजल पेट्रोल की कीमते बढ़ती जा रही है और जब नीम्बू की सप्लाई की जाएगी, इसका ट्रांसपोर्ट होगा तो सीधी सी बात है, डीजल पेट्रोल की कीमते बढ़ने की वज़े से ट्रांसपोर्ट करने की जो कोस्ट है, वो भी बढ़ेगी तो अटोमेटिकली निम्बू के दाम में भी इंक्रीज देखने को मिलेगा तो ये थी निम्बू भाईया के महंगे होने की कहानी I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करना न भूलिए और चैनल पर नए है तो सबस्क्राइब जरूर कर लीजी आपको ऐसे ही मज़ेदार कंटेंट मिलते रहेंगे